ये चप्टो बन हम स्टड़ी कर रहे थे लास्ट लेक्टर में हमने बाइलेजी एंडर सविस ऑफ मैंकाइन को पढ़ा था और हमें देखा था कि हम किस तरह से बाइलेजी को यूज करते हैं human beings के फाइदे के लिए आज को हमारे डापिक है वह हम उसी डापिक को कौन्टीनेव करेंगे और आज हम देखेंगे हम biology को किस तरह से यूज करते हैं diseases को control करने के लिए अब diseases में जैसे जैसे हम कहते हैं कि science में बहुत तरक्की होती जा रही है इसी तरह biology में भी बाइले जी में जैसे हम कहते हैं कि बहुत प्रोग्रेस होती जा रही है तो disease control के उपर भी हम बहुत काम कर चुके हैं diseases को किस था से cure करना है या किस था से control करना है इसके लिए हम तीन basic actions लेते हैं first हमारे पास है preventive measures उसके बाद उसके बाद तो नहीं basically यह एक और step है जिस हम कहते हैं vaccination और उसके बाद drug treatment या फिर इसके अंदर different therapies भी आ सकते हैं तो one by one हम इन दीनों को देखते जाते हैं कि इसके अंदर basically है क्या सबसे पहले हम preventive measures को देखेंगे कि preventive measures क्या है preventive measures को basically हम इस्तियाती तदा भी भी कह सकते हैं या फिर हम इसको precautionary measures भी कह सकते है precautionary measures यानि वो तमाम तरीके और वो तमाम steps जो हम लेते हैं किसी भी बीमारी को रोकने के लिए यानि हम जो इस्तियात करते हैं कि हमें कोई भी बीमारी ना हो जाए उसको हम preventive measures के अंदर देखते हैं जैसे के for example अगर हम AIDS की बात करते हैं let's talk about AIDS AIDS क्या होता है AIDS को हम कहते है acquired immune deficiency syndrome और इसमें basically होता क्या है इसमें यह होता है कि human body के अंदर तमाम की तमाम immunity जो है वो खत्म हो जाती है यानि के बीमारियों के साथ लड़ने की जो सलाहियत है जो कि human body में already पहले से होती है वो खत्म हो जाती है और इसका causative agent या फिर हम कहते हैं कि किस वज़ा से AIDS होता है उसकी वज़ा है HIV virus HIV virus यानि human immunodeficiency virus ये virus spread होता है या तो sexual contact की तुरू या फिर blood transfusion की तुरू या फिर surgical instruments वगेरा से जब भी कोई surgery होती है कोई operation वगेरा perform किया जाता है और उसके अंदर अगर हम contaminated instruments या फिर कोई ऐसे आलात इस्तमाल करें जिनके उपर जिन पे AIDS का खत्रा मुझूद हो यानि के जिन पे कुछ ऐसा blood हो या AIDS के जरासी मौझूद हो और वो किसी और patient के उपर इस्तमाल कर दिये जाएं तो AIDS फैल सकता है AIDS दूसरे patients को भी हो सकता है तो यह basically तीन वजुहात हैं जो के हमने देख लिए जिनके वजह से HIV virus फैलता है और AIDS का AIDS के होना या probability होती है हमारे पास के AIDS हो सकता है तो अगर हम इन ती इन और चीज़ों में इस्तियात करें यानि के हम sexual contact में blood transfusion के दौरान या फिर किसी भी surgery के दौरान इस्तियात करेंगे तो हमें AIDS नहीं हो सकता तो यही basically preventive measures होती है इसी तरह अगर हम किसी और बीमारी की बात करें जैसे चले हम बात कर लेते हैं Hepatitis की बात कर लेते हैं Hepatitis जैसे के पाकिस्तान में कहा जाता के हर 10 में से एक बंदे को Hepatitis है Hepatitis I don't know spellings ठीक है या नहीं Hepatitis में basically क्या होता है Hepatitis जो है वो AIDS virus की through transfer होता है Hepatitis की basically different types होती है हम कहते है Hepatitis A है B है C है bla bla तो यह जो Hepatitis के viruses हैं इनमें कुछ ऐसे viruses हैं जो के blood के through फैलते हैं इसी तरह कुछ ऐसे viruses हैं जो के contaminated water गंदे पानी के through फैलते हैं contaminated water तो अगर हम पानी को उबाल के पिएंगे या blood transfusion के दौरान हम इहत्यात करेंगे तो हमें Hepatitis नहीं हो सकता तो यही basically point था बताने का कि preventive measures जो हैं वो ली जाती हैं ताके हम किसी भी बिमारी से दूर रह सकें इसको हम यह भी कह सकते हैं कि यह carefulness है इहत्यात है जो के करना बहुत जरूरी है इसके बाद next जो हाई पस्टेप आ जाता है उसे हम कहते हैं vaccination अपने अपसर देखा होगा जब छोटे बच्चे पैदा होते हैं तो हम उनको vaccines लगवाते हैं कुछ 6 TK होते हैं जो के लगाए जाते हैं पाकिस्तान में इसी तरह later ages में हम different तरह की vaccines को यूज करते हैं जैसे हम hepatitis के लिए vaccine को यूज करते हैं हम polio के लिए vaccines की यूज करते है इसी तरह different तरह जो है vaccines की types होती है तो vaccine basically होता क्या है सबसे पहले तो हम यह देख लेते हैं कि vaccine किसे कहते हैं देखें बीमारी हमें कैसे होती है बीमारी इस तरह से होती है कि कोई microorganism या फिर microorganism या फिर harmful organism जो हमारे body के अंदर enter हो जाता है या फिर हम कहते हैं कि कोई virus है या कोई bacteria है जो के हमारे body के अंदर आ गया है और वो हमें बीमार कर रहा है तो vaccine में हम क्या करते हैं हम vaccine में यही जो virus या यही bacteria या यही microorganism के weak germs जो हैं अपने अंदर enter गवाते हैं वो vaccine oral भी हो सकती है जैसे कि polio के कत्रे हम मुखे थू लेते हैं या फिर वो vaccine किसी injection की form में भी हो सकती है तो हम मकसद हमारे यह है कि हम weak germs को अपने body के अंदर enter करवाएं अब आपके ख्याल में यह बात आ रही होगी कि अगर तो हम germs को खूद enter करवादें तो हमें तो बीमारी हो जाएगी हम तो बीमार हो जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं होता ऐसा क्यों नहीं होता ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि यह वीक जर्म्स होते हैं या फिर यह इनक्टिव जर्म्स होते हैं जिसके थूँ जब भी कोई extra चीज, कोई extra chemical या कोई extra चीज हमारे body के अंदर आती है तो उसके against हमारे body में antibodies produce होते हैं और वो antibodies लड़ते हैं in weak germs या फिर कोई भी extra चीज जो हमारे body के अंदर आई है उससे और उसको destroy कर देते हैं इन अदर वर्ड हम ये कह सकते हैं कि हमने vaccine में क्या किया हमने vaccine में weak germs को लिया उनको body के अंदर एंटर कवाया और body में क्या किया उसके response में antibodies बना दिये और अब body को पता चल गया कि अगर मेरे पास इस तरह के कुछ organism या इस तरह के virus या बैक्तिरिया या कुछ भी आता है तो मुझे उसके साथ किस तरह से लड़ना है अब जब reality में हमारे body के अंदर कभी किसी भी stage पे इस तरह के original viruses या बैक्तिरिया जो के active form में होते हैं वो enter होते हैं तो हमारे body को पहले से पता होता है कि उन्होंने किस तरह से हमारे body में किस तरह से उसके साथ लड़ना है या किस तरह से उसके साथ deal करना है और उसको खत्म करना है यह जो vaccination का process है यह first time Edward Jenner ने फर्स ताइम इंटर्ड्यूस कर रहा था 796 में और vaccination उसके बाद से आज तक vaccination का process जो है वो चलता आ रहा है और दुनिया में बहुत सारी ऐसी बिमारिया हैं जो के totally खत्म हो चुकी है जैसे कि हम कहते हैं कि smallpox की जो बिमारी है यह दुनिया से totally खत्म हो चुकी है because हमने vaccination के through उसको खत्म कर दिया है इसी तरह different researches जो हैं वो अभी भी continue है कि हम किस तरह से अपने world चे अंदर से different बाकी बिमारियों को भी खत्म कर सकें जैसे कि polio हो गया है पाकिस्तान में तो already polio पे काफी काम हो रहा है जैसे polio है जैसे AIDS है AIDS पे भी काम हो रहा है तो यह कुछ बात थी जो कि हमने पढ़ ली vaccination के लिए और vaccination जो है वो हम क्यूं करते हैं हम इसलिए करते हैं ताके हम किसे भी बिमारी को होने से अपने body को बचा सके third जो हमारे पास step है vaccination के बाद third step जो है वो हमारे पास है drug treatment या फिर ठेरपीज आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी हम बिमारे जाते हैं तो अक्सर हमें जो डॉक्टर है वो एंटी बायोटेक्स लिखके देता है और उन एंटी बायोटेक्स को लेने से हम बिलकुल ठीक हो जाते हैं तो एंटी बायोटेक्स basically होता क्या है एंटी को तो हम कहते हैं कि against और बायोटेक्स का जो word है ये bio से निकला है यानि कि life से तो against life यानि कि हमारे body के अंदर कुछ living organisms यानि के bacteria, viruses या फिर कुछ और microorganisms आ गए हैं जिन्होंने हमें बिमार कर दिया हैं तो anti-biotics क्या करती हैं कि वो उन living organisms को खत्म कर देती हैं और इससे हमें क्या फाइदा होता है? हमें इससे ये फाइदा होता है कि हमें एको ठीक हो जाते हैं इससे तरह different बाकिश जितने भी diseases हैं उनके cure के लिए भी हम कुछ ना कुछ दवाईयां रेते हैं, कुछ drugs लेते हैं या हम कोई ना कोई therapy यूज करते हैं ताके हम ठीक हो सकें जैसे for example हम अगर example लेते हैं, cancer की चलाई example ले लेते हैं cancer जो है वो बहुत ही खतरनाक बिमारी है और उसके अंदर होता क्या है, उसमें यह होता है कि हमारे body के जो cells हैं, उनमें uncontrolled cell division होने लग जाती है uncontrolled cell division, cells जो हैं वो बार बार divide और redivide करते रहते हैं और इस तरह से हम कहते हैं कि यह cancer है, cancer को किस तरह से treat किया जाता है cancer को treat करने के लिए different methods यूज की जाते हैं जिसमें हमाई पास radiotherapy आ जाती है यह पर chemotherapy आ जाती है, तो यह कुछ methods हैं जिनसे हम cancer को cure कर सकते हैं, cancer का इलाज कर सकते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं radio therapy के, radio therapy में हम यह करते हैं कि हम patients को एक control room में ले जाते हैं और वहाँ पर different radiation के तरूम के cancer को cure करते हैं, cancer का इलाज करते हैं लेकिन जिब होती हामफुल प्रोसेस है, हामफुल इस तरह से है कि जब ही हम radiation के साथ deal कर रहे होते हैं तो वह radiation ना सर्स cancerous cell या cancer के जो cells हैं उनको खत्म करते हैं बलकि इसके साथ जो हमारे normal healthy cells होते हैं वो उनको भी माट देती हैं या फिर उन cells को भी destroy कर देती हैं लेकिन क्योंकि हमारे पास कोई और cure नहीं बशता तो हम radiation therapy को ही यूज करते हैं लेकिन उससे भी पहले cancer की जो earliest stages हैं उसके अंदर हम chemotherapy को यूज करते हैं और chemotherapy क्या है, chemotherapy है chemicals के through cancer का इलाज करना यानि कि हम different chemicals लेते हैं, हम different दवाहियां लेते हैं और उसके through cancerous cells जो हैं हम deal कर रहे होते हैं, तो उसके साथ जो हमारे different normal cells होते हैं, हमारे body के healthy cells होते हैं वो भी हत्म होने लगते हैं, इसके साथ साथ हम different और techniques को use करते हैं, बिमारियों के इलाज के लिए और उसमें हमारे पास gene therapy एक बहुत ही important technique है, जिसके through हम different बिमारियों का इलाज करें हैं और आजकल इसके उपर बहुत काम हो रहा है, gene therapy क्या है, gene therapy में हम ये करते हैं, कि हम किसी भी individual के अंदर जो भी बिमारी से related, जो भी genes हैं, हम उनको remove कर देते हैं या फिर healthy genes को किसी भी organism के अंदर transplant करा देते हैं, और उसके बाद क्या होता है, कि उसके बाद वो organism मजीद बिमार नहीं होता जैसे हम कहते हैं कि different बिमारियां होती हैं, जो कि हमारे parents से हमारे अंदर आते हैं, ठीक है, जो कि हम inherit करते हैं अपने parents से तो उन बिमारियां, तो वो बिमारियां जो है, उनका reason क्या है, उनकी reason हमारे genes है, बिकास वो बिमारिया हमारे genes के अंदर, genes के थूर, transfer होगी है हम तक उन बिमारियों के इलाज हम जीन्स तरपी के चूप कर सकते हैं जीन्स तरपी हमें हम क्या करते हैं कि हम अपनी जो जीन्स हैं जो कि ये इंफोर्मेशन जिनके अंदर ये इंफोर्मेशन होती है उन जीन्स को हम चेंज कर लेते हैं उनकी information को हम change कर लेते हैं, हम genes को transplant करा देते हैं, अपने body के अंदर, और इस तरह से हम विमानियों का इलाज कर सकते हैं, तो ये तो कुछ methods थे, जिनके तो हम diseases को control कर सकते हैं, इसके इलावा कुछ और methods हैं, जिनको हम use कर सकते हैं, human beings के फाइदे के लिए, और उसके अंदर different च इसके इलावा, हमाई पास आजाते हैं, protection and conservation of environment, तो सबसे पहले हम cloning को देख लेते हैं, cloning क्या है, cloning के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं, cloning basically क्या है, cloning में हम different clones बनाते हैं, और clone क्या होता है, clone हम कहते हैं, genetically identical individual, बिल्कुल exactly same individual produce होता है, एक इसी भी clone के सूप, और यह किस तहा से होता है, यह इस तहा से होता है, कि हम basically, इसमें हम यह करते हैं, कि हम एक fertilized egg लेते हैं, fertilized egg, let's suppose, यह हमारे पास एक fertilized egg है, normal cell ले लेते हैं, normal cell, और यह इसका cell का nucleus, तो हम ने basically यह करना होता है, कि हम fertilized egg में से, उसका जो nucleus है, वो remove कर देते हैं, यानि कि वो जो cell है, वो कुछ इस तरह का हो जाएगा, इसके अंदर nucleus नहीं रहेगा, उसके बाद हम यह करते हैं, कि हम एक normal cell का nucleus है, उसको इस fertilized egg के अंदर डाल लेते हैं, कुछ इस तरह से, यह इसके अंदर आ जाएगा, और यह वाला जो हमाएरे पास egg आ जाता है, इसको हम किसी भी individual के अंदर, किसी भी individual के अंदर डाल लेते हैं, और यह egg जो है, इससे हमाएरे पास zygote बनता है, zygote के बाद, different stages से, बनते बनते हमाएरे पास एक नया individual बन जाता है, और यह individual identical copy होता है, इस individual के, यानि के, हमारे पास, suppose अगर हम कहते हैं कि यह हमारे पास A था, और यह हमारे पास B था, तो यह जो clone बनेगा, यह clone B का clone बन जाएगा, हलांके जो B organism है, इसने कोई reproduction का, या फिर इसके अंदर कोई भी fertilization का process नहीं हुआ, तो इस तरह से हम identical copies या clones बनाते हैं, और इस process को हम कहते हैं, यह है cloning, cloning को हम use क्यों करते हैं, cloning हम वहाँ use करते हैं, जहां हमें अपनी मर्जी के organisms चाहिए होते हैं, जैसे for example, different plants के clones हम बनाते हैं, इसे तरह अगर animals की बात की जाए, तो mammals के अंदर अभी तक experiments किये जा चुके हैं, उनमें mouse के उपर experiment हो चुका है, चुहे के उपर इसी तरह cows के उपर cows के क्लों के clones बनाए जा चुके हैं, और साइंस में मजीद तरक्य होती जा रही है, इसी तरह से देखा जा रहा है कि हम मजीद different चीज़ों में जैसे के horses की production के लिए, या human beings के भी clones बना दें, although human beings के clones बनाने की जो बात है, यह एक highly controversial topic है आजकल science में, कि human beings के clone इदर बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर मजीद और बहुत सारे social issues आ जा जाते हैं, anyways, तो यह कुछ methods से जिनके तरू हमने देखा कि कि साहर से हम biology को use कर सकते हैं, एक और method भी use हो सकते है, clone बनाने का, और उसमें क्या होता है, कि हम जो हमारे पास zygote होता है, या फिर fertilized egg होता है, हम क्या करते हैं, suppose यह हमारे पास egg है, तो हम उसको तोड़ देते हैं, इस तहा से तोड़ते हैं, कि हमारे पास दो छोटे organisms, दो छोटे से self आ जाते हैं, और मजीद यह पिर जब अपनी later stages जैसे हम देखते हैं, करके zygote हो पिर embryo हो पिर अपनी different stages हैं complete करके जो individual बनता है, तो उसमें क्या होता है, कि यह या फिर दोनो exactly same individuals बनते हैं, यानि कि यह दोनो एक दूसरे की true copies होगी, क्योंकि हमने क्या किया था कि हमने एक ही cell को divide कर दिया था और इस cell के अंदर या इसके nucleus के अंदर जो information थी वो एक ही जैसी थी, same information थी तो जो individuals बने वो भी एक जैसे थे तो यह भी एक type है हमारे पास cloning की, next two हमारे पास topic है, वो था हमारे पास preservation and conservation of environment, इस topic के अंदर हम यह लखेंगे कि हम किस तरह से preserve कर सकते हैं अपने environment को बचा सकते हैं और conserve कर सकते हैं environment को, जैसे जैसे हम science की तरकी को देखते हैं इसे तरह उसके बहुत सारे नुकसानात भी हैं जैसे के हम अगर industries की जब बात करते हैं, different तरह के हमारे पास industries हैं और वो बहुत सारे finished products बनाती हैं जो हमारे different फाइदर के चीज़ें होती हैं लेकिन उसके साथ साथ वो बहुत सारे toxins या पर different harmful chemicals भी बनाती हैं और वो harmful chemicals हमारे environment के लिए या फिर environment के अंदर particularly हम कहते हैं air और water के लिए बहुत ही harmful होता हैं इसी तरह अगर हम लोग automobils की बात करें जो हमारे पास different गाडियां होती हैं उन गाडियों से एक तो smoke produce होता है जो कि सीरा का सीरा air में चला जाता है फिर उसके इलाबा noise pollution जो है वो भी automobils के वज़ा से हो सक होती है या फिर हम कहते हैं कि जो industries के अंदर chemical zone में specially chromium के chemicals, chromium के जो compounds हैं वो हमारे लिए बहुत हामफुल होते हैं वो human beings के लिए बहुत हामफुल हैं और वो बाकी organism जिनमें हमारे पास plants आ जाते हैं या animals है different वो उनकी life के लिए बहुत हामफुल हैं तो हम क्या करते हैं कि हम इसके लिए bio remediation का process यूज़ करते हैं बायो remediation बायो remediation का process basically ये है कि हम किसी भी environment में से toxins को या harmful chemicals को harmful chemicals जितने भी environment के अंदर हैं हम उनको remove करते हैं with the help of living organisms जैसे हम अगर for example हम लोग कहते हैं कि heavy metals की जो pollution है heavy metals की pollution है environment के अंदर उसके लिए हम LG को use कर सकते हैं LG जो है वो क्या करती है LG जो है वो इस pollution को कम कर देती है LG absorb करती है LG basically absorbs these metals ये इन metals को drop कर लेती है तो क्या होता है कि environment के अंदर इनकी pollution कम हो जाती है तो इससे हम different organisms को भी use करके bio remediation कर सकते हैं यानि कि हम biological organisms living organisms को use कर सकते हैं toxins जहां harmful chemicals को हत्म करने के लिए इसके इलाबा एक और issue जो कि हमारे environment के living organisms को है जो कि specifically हम कहते हैं कि animals को है वो है endangered species का endangered species उन species को कहते हैं वो organisms जो हमारे environment के अंदर खत्म हो रहे हैं जिनकी species species खत्रे में हैं और वो near future में बिल्कुल extinct हो सकती है extinct on organisms को species हो गयते हैं जो कि हम दुनिया में नहीं रही जैसे कि हम कहते हैं कि dinosaurs इसके example है दुनिया में से totally हत्म हो चुके हैं और बहुत पहले के हत्म हो चुके हैं यानि कि उनकी species extinct हो चुकी है तो different endangered species का अगर ख्याल रखा जाए या फिर वो इसी तरह से उनकी population कम होती जाए तो एक वक्त आता है कि वो भी extinct हो जाती है तो biological का day one से यही एक purpose है कि वो किस तरह से living organisms और life को preserve कर सके और उसकी quality को improve कर सके और उसके लिए हम different तरीके यूज कर सकते हैं different methods यूज करते हैं life को बचाने के लिए endangered species के लिए जैसे for example अगर national level की बात की जाए तो endangered species के लिए हम laws बना रेते हैं different या पर हम यह देखते हैं कि वो कौन से causative agents हैं जिनकी वजह से कोई भी species जो है कि वहां पर food कम हो जाए या फिर ऐसे हो सकता है कि food या फिर यह हो सकता है कि वहां पर competition बहुत जादा हो यानि कि organisms खुद जादा हो और उनके पास जो resources हैं वो बहुत कम हो या फिर कोई भी हो और का जादा हो रही हो उन organisms की तो अभी वो जह हो endangered हो सकते हैं या फिर नामिन के अंदर कुछ ऐसे pollutants हो या एर में या फिर dirty water हो जो के इन organisms को हत्म कर रहा हो इनकी population को extinct कर रहा हो extinct कर रहा हो जैसे अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो different जो fish हैं हमारे पास उनकी life जो है वो खत्रे में है और बहुत सारी fishes हमारी fish जो है वो पूरे पाकिस्तान से मर जाती है हर साल बहुत जादा और उसकी वज़ा क्या होती है उसकी वज़ा हमारे पास यह तो dirty water है या फिर वही dirty water के अंदर मारे पर बिसकली pollutants हैं जैसे कि हम कहते हैं कि lead के जो pollutants हैं PB जिसे हम कहते हैं तो इसके different pollutants हैं जो के environment के अंदर हैं वो हमारे और मजीद चीजों को pollute करें हैं या फिर fish के लिए petrols या petrochemicals जो हैं वो इनको नक्सान देते हैं तो basically यह तो हमने देखा किस तरह से endangered species को deal किया जाता है उनके लिए क्या-क्या steps लिए जाते हैं आज का हमारा topic जो था असमें हमने क्या देखा हमने सबसे पहले तो यह देखा कि हम virus को किस तरह से use कर सकते हैं disease के control के लिए different बिमारें को खत्म करने के लिए पहला हमने देखा preventive measures उसके बाद हमने vaccination और हमने drug treatment यह different तरह की therapy के कौन-कौन से therapies हैं जो के हम apply कर सकते हैं उसके बाद मजीद हमने कुछ और चीज़ें discuss की कुछ और methods discuss की जैसे उनमें हमारे पास पहले एक था cloning, cloning के अंदर हमने देखा हम किस तरह से clones बनाते हैं, cloning का method, cloning किस तरह से की जाती है और क्या-क्या फाइदे है cloning के, उसके बाद हमने preservation and conservation of environment के अंदे देखा कि हम environment के अंदर different living organisms की फाइदे के लिए क्या करें हो, environment को किस तरह से conserve रख रख रहे हैं तो यह तो हमारा आज का topic था, और यहीं पर हमारा जो पहला chapter है, वो खत्म हो जाता है, next lecture में हम next chapter से continue करेंगे, so that was all